सुशान सेंग राकूत और दिशा के बीच में कुछ नई चैट सामने आई है और उसके बाद जो है सुशान के जो जिम के दोस्त हैं सुनील शुकला उन्होंने एक बहुत बड़ी बात कही है उन्होंने कहा है इस पूरे मुद्दे पर सिधात पिठानी को जो है क्लीन चिर्ट नहीं मिलनी चाहिए हमने उस चैट पर देखा कि किस तरह जो है सुशान्त और दिशा के बीच में बिजनस दील हो रही है बिजनस को लेकर बात हो रही है और उसके बाद सिध्धूस का नाम आता है और यह सिध्धूस के सिधाथ पिठानी है उसको लेकर जो है कहा जा रहा है कि उसके बाद जो है सुशान तो दिशा के बीच में जो है 11 अप्रिल के बाद जो बाद चीत हुई है वो सिधात पिठानी के मोबाइल से हुई है और ये conversation क्या हुई ये तभी पता चल सकता है जब सिधात पिठानी का फोन लिया जाए तो सु के बाद जो है जो conversation हुई है वो सिधात पिठानी के मोबाइल से chats हुई है अगर हमें सुशान का जानना है तो हमें उस chat तक पहुचना होगा जो सिधात पिठानी के मोबाइल से हुई है उन्होंने ये भी कहा कि अब दिशा का मोबाइल नहीं मिल सकता लेकिन सिधात पिठान में हैं और अगर वो सिधार पिठाणी है तो पता लगाया सकता है वो कहते हैं इसमें यह नहीं बोलूगा कि सुशा सिधार पिठाणी ने वह चैट की है तो वह चैट से बहुत सारी चीजे पता चल सकती और वह connection जो बार-बार सामने आ रहा है कि इन दोनों का connection था, दिशा ने सारी बाते सुषान को बताई थी तो क्या वो सारे connection इन चैट से पता चल सकते हैं, तो सिधात पिठानी को उन्होंने का कि clean chat नहीं मिलनी चाहिए, उनका phone जो है फोने से भेजा जाना चाहिए, मुंबई पुलिस जो है उनको बुलाए, उनका phone जब करे और उनके phone से जो है यह सारी detail पता लग सकती है कि सुषान ने ऐसी क्या चैट जो है दिशा के साथ सिधात पिठानी के नमबर से की थी, तो सिधात पिठानी पर एक बाद फिर से जो है सवाल उठ रही है इस चैट के बाहर आने के बाद क्योकि इस चैट में किसी सिधूस का जिक्र है और ये सिधात पिठानी है और सिधात पिठानी अगर है तो क्या सिधात के नमबर से सुषान की जिम फ्रेंड जो है सुननील शुकला उन्होंने कहा है कि सिधार पिठानी को clean sheet नहीं मिलनी चाहिए उनका phone जब किया जाए, seize किया जाए, फॉरें से भेजा जाए तो ये सारे link जो है सामने आ सकते हैं